लेखांकन अनुपात के इन्हीं क्रम में हम अगले अनुपात की बात करते हैं, जिसे हम कहते हैं कुल संपत्तियों का ऋण समता अनुपात, यानी कि टोटल एसेट्स ऑन डेप्ट रेशियो। किस तरह से कुल संपत्तियों पर हम ऋण समता अनुपात कैलकुलेट करें, किसे हम कुल संपत्ति में शामिल करें, ऋण समता में हम किन-किन मदों को शामिल करें, इस पूरी प्रक्रिया, इस, इस पूरी जानकारी को हम इसमें देखेंगे। सबसे पहले हम बात करें कि जो संस्था की कुल संपत्ति और जो दायित्व होते हैं उनके मध्य हम इसमें संबंध स्थापित करते हैं। और ये जो मेथड है, ये जो अनुपात है, वास्तव में ये इसलिए ज्ञात किया जाता है ताकि कुल संपत्तियों का कितना भाग हमको ऋण से प्राप्त हुआ है। जनरली जब हम संपत्ति परचेस करते हैं तो हम लोन भी लेते हैं, एक तरीके से वो संपत्ति हमारे पास आती है, लेकिन क्योंकि वो लोन पे ली गई है तो कहीं ना कहीं उसका उत्तरदायित्व भी हमारे लिए बना रहता है। तो कितनी संपत्तियां ऐसी हैं जिन पर लोन अभी भी बना हुआ है, दीर्घकालीन ऋण जिन पर है, इसकी कैलकुलेशन हम बहुत आसानी से कर लेते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, यहाँ पर जब हम कुल संपत्तियों का ऋण समता से अनुपात ज्ञात करेंगे तो उसके लिए हम फॉर्मूला प्रयोग करेंगे कुल संपत्ति बटे दीर्घकालीन ऋण, या फिर हम कह सकते हैं total assets divided by long term loan. ये कैलकुलेशन हम कर रहे हैं टोटल एसेट टू डेप्ट रेशियो के लिए। इसी संबंध में हम यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं, क्या है, क्यों कैलकुलेशन किया जाता है, फॉर्मूले में जो चीजें दी गई हैं उनको हम कैसे फाइंड आउट करें। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कुल संपत्ति के अंतर्गत किन-किन संपत्तियों को शामिल किया जाएगा। गैर चालू संपत्तियां और चालू संपत्ति दोनों को हम इसमें इंक्लूड करेंगे। संपत्तियों के बारे में हमने काफ़ी विस्तार से पहले के चैप्टर्स में देखे हैं कि कैसे हम फाइंड आउट करते हैं कौन सी संपत्तियां स्थायी हैं, कौन सी चालू संपत्तियां हैं, गैर चालू संपत्तियां कौन सी है, कृत्रिम संपत्तियां क्या है, इसके बारे में हम काफ़ी विस्तार से जान चुके हैं। तो इसमें हम किन संपत्तियों को शामिल करेंगे? जब हम फॉर्मूला यूज करेंगे कुल संपत्ति तो उसमें हम गैर चालू संपत्ति और चालू संपत्ति दोनों को इंक्लूड करेंगे, एक महत्वपूर्ण बात। दूसरा, हमको इस बात का ध्यान रखना है कि दीर्घकालीन ऋण से क्या आशय है। दीर्घकालीन ऋण से आशय ऐसे आशय से है जो एक वर्ष बाद दिए हो। बार-बार हम देख रहे हैं कि जो दीर्घकालीन ऋण होते हैं उनकी अवधि जो होती है, टाइम पीरियड जो होता है, पेबल टाइम पीरियड जो होता है वो एक वर्ष से ज़्यादा का होता है। तो फर्म के ऐसे समस्त ऋण जो एक वर्ष से ज़्यादा की अवधि के लिए है उनको हम इसके अंतर्गत शामिल करेंगे।
फिर साथ में इसके अंतर्गत हम दीर्घकालीन ऋण, गैर चालू दायित्व और दीर्घकालीन प्रावधान, इन सबको शामिल करेंगे। कब? जबकि हम यहाँ पर दीर्घकालीन ऋण की कैलकुलेशन कर रहे होंगे। आदर्श अनुपात की अगर हम बात करें यहाँ पर कुल संपत्तियों का दीर्घकालीन ऋण से, तो वो भी हमको टू इज टू वन चाहिए। कहने का मतलब ये है कि किसी फर्म के लिए अगर संपत्ति दुगनी है किससे? दीर्घकालीन ऋण से, तो ये एक बहुत अच्छी स्थिति को प्रदर्शित करता है। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
कुल संपत्तियों पर ऋण अनुपात की गणना। निम्न जानकारी से कुल संपत्तियों पर ऋण अनुपात की गणना कीजिए। Long term borrowings three lakh, long term provision one lakh fifty thousand, current liabilities seventy five thousand, non current assets five lakh forty thousand, current assets one lakh thirty five thousand. Total assets to debt ratio ये हो जाता है total assets upon long term debts. तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमको टोटल एसेट्स कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर लॉन्ग टर्म डेट्स कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर इसके बेस पे हम, अ, डेप्ट रेशियो कैलकुलेट करेंगे। तो टोटल एसेट्स में यहाँ हम देख रहे हैं कि नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स दोनों दिया हुआ है और दोनों को अगर हम ऐड कर देते हैं तो वो टोटल एसेट्स हो जाता है। यानी ये हो जाएगा total assets equal to non current assets five lakh forty thousand plus current assets one lakh thirty five thousand, यानी six lakh seventy five thousand total assets. Long term debts हम बहुत आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमको लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स भी कैलकुलेट करके दे दिया गया है, लॉन्ग टर्म प्रोविजन भी दे दिया गया है। तो दोनों को अगर हम ऐड कर देते हैं तो लॉन्ग टर्म डेप्ट्स आ जाएंगे। तो ये हो जाएगा long term debts equal to long term borrowing plus long term provision, three lakh plus one lakh fifty thousand यानी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो total assets, uh, to debts ratio अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा total assets divided by long term debts, यानी six lakh seventy five thousand divided by four lakh fifty thousand, ये हो जाएगा one point five is to one. Calculate total asset to debt ratio from the following balance sheet of Richa Limited. Balance sheet, equity liabilities, first shareholder funds, share capital 10 lakh, second non-current liabilities, long-term borrowing 5 lakh, third current liabilities, trade payable 2 lakh fifty thousand, total 17 lakh fifty thousand. Assets, first non-current assets, fixed asset, tangible assets 11 lakh, second current assets, inventories 4 lakh, trade receivable 1 lakh fifty thousand, cash and cash equivalent 75,000, short term loan and advances 25,000, total 17 lakh fifty thousand.
इस प्रश्न में हमको total assets to डेप्ट ratio calculate करना है। सेम वही फॉर्मूला हम इसमें यूज करेंगे, टोटल एसेट्स अपॉन डेप्ट। तो टोटल एसेट्स क्योंकि कैलकुलेट करके दे दिया गया है सेवनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड और डेप्ट्स भी स्पष्ट रूप से यहाँ पर दे दिया गया है फाइव लाख है क्वेश्चन में अगर हम देखते हैं तो। और डेप्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डेप्ट्स का मतलब है कि जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है वही डेप्ट्स है। तो यहाँ पर हम बहुत आसानी से total asset seventeen lakh fifty thousand divided by debts यानी फाइव लाख कर देंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा three point five is to one. निम्नलिखित से पूंजी आवर्त अनुपात की गणना कीजिए। From the following calculation capital turnover ratio, fixed assets cash 12 lakh, accumulated accumulated depreciation till date 2 lakh, trade investment 1 lakh, current assets 5 lakh forty thousand, current liabilities 4 lakh forty thousand, cash sale 5 lakh fifty thousand, gross credit sale 15 lakh, sales return 50,000. यहाँ पर क्योंकि हमको कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करना है, हमको सबसे पहले ये देख लेना होगा कि जिसकी कैलकुलेशन हमको करनी है उसमें जो जो पॉइंट्स दिए चाहिए होते हैं, हमको जरूरत है, क्या वो पॉइंट क्वेश्चन में दिए गए हैं या फिर हमको उसको कैलकुलेट करना है। तो कैपिटल टर्नओवर रेशियो हमको कैलकुलेट करना है, इसमें फॉर्मूला यूज करते हैं net sale divided by capital employed. तो हालाँकि इससे संबंधित जानकारी दी गई है लेकिन एक्चुअल इसकी वैल्यू नहीं दी गई है कैपिटल एम्प्लॉयड की भी और नेट सेल की भी। तो सबसे पहले हम इन दोनों को कैलकुलेट कर लें। तो कैपिटल एम्प्लॉयड की हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमको ध्यान रखना है कि जैसे कि हमने वीडियो में देखा कि जो भी फिक्स एसेट्स है, जो इन्वेस्टमेंट है, करंट एसेट्स है, ये सारे जो एसेट्स हैं इनको हमको जोड़ लेना है और करंट लायबिलिटी जो है वो इसमें से हमको माइनस कर देना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हम देख रहे हैं कैपिटल एम्प्लॉयड की कैलकुलेशन के लिए हम करेंगे नेट फिक्स एसेट्स है ट्वेल्व लाख और इसमें डेप्रिसिएशन अभी दिया गया है टू लाख का, अभी तक का संचित मूल्यह्रास दिया गया तो वो हमको इसमें से माइनस करनी पड़ेगी क्योंकि डेप्रिसिएट हो गई ये वैल्यू, तो अब ये जो एसेट्स है उसकी वैल्यू टेन लाख ही हो गई। तो यहाँ पर या तो हम डायरेक्ट टेन लाख शो करें या फिर ट्वेल्व लाख माइनस टू लाख भी कर सकते हैं। और फिर हमको इसमें प्लस करना है करंट एसेट्स, तो करंट एसेट्स हम देख रहे हैं कि फाइव लाख रुपीज के हैं, वो हम प्लस कर लिए। उसके बाद हम यहाँ पर देख रहे हैं तो करंट एसेट्स यहाँ पर हम देख रहे हैं फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड के हैं, वो हम प्लस कर लेंगे। उसके बाद ट्रेड इन्वेस्टमेंट भी दिया गया है वन लाख का, वो भी हम प्लस कर लेंगे। तो टोटल ये हमने एसेट्स यहाँ पर प्लस कर ली है और इसमें से हम माइनस कर देंगे करंट लायबिलिटी जो कि क्वेश्चन में दी गई है फोर लाख फोर्टी थाउजेंड। तो ओवरऑल जो ये कैपिटल एम्प्लॉयड है ये आ जाएगा ट्वेल्व लाख।
और अब हम नेट सेल कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नेट सेल हमने देखा कि जो टोटल सेल होती है, टोटल मतलब कैश और क्रेडिट मिला के, इसमें से हम सेल्स रिटर्न को माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पर टोटल सेल आ रही है, कैश सेल है five lakh fifty thousand, credit sale है फिफ्टीन लाख, और इसमें हम माइनस कर दें तो ये फिफ्टी थाउजेंड का जो सेल्स रिटर्न है वो माइनस हो जाएगा। तो टोटल हमारी जो नेट सेल हो जाएगी वो हो जाएगी ट्वेंटी लाख की। अब हम, हमको कैपिटल एम्प्लॉयड भी मिल गया, नेट सेल भी मिल गई, तो हम कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट कर लें। तो ये हमारा फॉर्मूला है net sale upon capital employed. तो नेट सेल है हमारा ट्वेंटी लाख और डिवाइडेड बाय कैपिटल एम्प्लॉयड है ट्वेल्व लाख, तो ये हो जाएगा हमारा कैपिटल टर्नओवर रेशियो 1.67 times. From the following calculate capital turnover ratio. First, net fixed asset 3 lakh, net working capital one lakh fifty thousand, cost of goods sold 15 lakh, gross profit 3 lakh. Second, shareholders fund 4 lakh, long term debt 6 lakh, gross profit at 20% on cost was 6 lakh. यहाँ पर हमको दो अलग-अलग वैल्यूज दी गई हैं और इनके आधार पर हमको अलग-अलग दोनों बार पूंजी आवर्त अनुपात यानी कैपिटल टर्नओवर रेशियो की कैलकुलेशन करनी है। तो हमने देखा कि कैपिटल टर्नओवर रेशियो के लिए जो हमारा फॉर्मूला है वो है net sale divided by capital employed. तो दोनों ही कंडीशन में हम कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट करेंगे, फिर नेट सेल कैलकुलेट करेंगे और फिर उसके बेस पे हम कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करेंगे। तो ये हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड फर्स्ट कंडीशन के लिए हो जाएगा, जिसमें हमने देखा कि हम एसेट्स को जोड़ते हैं और लाइबिलिटीज को माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो एसेट्स है, फिक्स एसेट्स, वो है थ्री लाख और वर्किंग कैपिटल हमको एक पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है, तो वर्किंग कैपिटल को हम इसमें जोड़ देंगे और किसी प्रकार के अदर कोई करंट एसेट्स या लाइबिलिटीज यहाँ पर नहीं है। तो हम फिलहाल नेट फिक्स एसेट्स और वर्किंग कैपिटल को जोड़कर कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट कर लेंगे, जो कि हो जाएगा three lakh plus one lakh fifty thousand यानी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। और फिर हम नेट सेल कैलकुलेट कर लें। तो नेट सेल के लिए हमने देखा कि cash sale plus credit sale और उसमें से फिर हम माइनस कर देते हैं रिटर्न, लेकिन ऐसी कोई इंफॉर्मेशन यहाँ पर नहीं है। हमको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बेस पे और ग्रॉस प्रॉफिट के बेस पे हमको नेट सेल कैलकुलेट करनी है, यानी कि बेचे गए माल की लागत थी पंद्रह लाख और लाभ उसमें जुड़ गया तीन लाख, तो दोनों को मिला के हम विक्रय मूल्य निर्धारित करते हैं। तो cost of goods sold plus gross profit यानी fifteen lakh plus three lakh equal to eighteen lakh net sales. तो ये दोनों हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हम बहुत आराम से इसको फॉर्मूले में पुट करके कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हो जाएगा net sale upon capital employed. Net sale है 18 लाख और कैपिटल एम्प्लॉयड है फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो 18 लाख डिवाइडेड बाय फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड यानी कि कैपिटल टर्नओवर रेशियो आ जाएगा फोर टाइम। सेकेंड कंडीशन में जबकि यहाँ पर शेयर होल्डर फंड दिया गया है, लॉन्ग टर्म डेप्ट दिए गए हैं, gross profit at 20 percent on cost वो सिक्स लाख दिया गया है। इसके बेस पे हमको कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करना है। तो दो चीजें तो मस्ट है, हमको चाहिए ही चाहिए जब हमको कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करना हो, एक नेट सेल और दूसरा कैपिटल एम्प्लॉयड। अब यहाँ नेट सेल और कैपिटल एम्प्लॉयड की कैलकुलेशन के अपने अलग-अलग मेथड्स हो जाते हैं, अपने अलग-अलग तरीके हो जाते हैं, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में कौन सी इंफॉर्मेशन दी गई है, किस इंफॉर्मेशन के बेस पे हमको इनको कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जब हम कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट करेंगे तो एक तो हमको शेयर होल्डर फंड दिया गया है और एक लॉन्ग टर्म डेप्ट दिया गया है, तो इसके बेस पे हम कैलकुलेट कर लेंगे। बहुत सारी अलग-अलग कंडीशन होती है, क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास बिजनेस की, इस पे डिपेंड करता है कि हम कैसे कैलकुलेट करें उसको। तो capital employed equal to share holder fund plus long term डेप्ट। तो शेयर होल्डर फंड है हमारे पास फोर लाख और लॉन्ग टर्म डेप्ट है हमारे पास सिक्स लाख, तो ये टोटल टेन लाख हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड हो जाएगा। और आ, सेल हम कैसे कैलकुलेट करें, तो सेल यहाँ पर दिया गया है कि सकल लाभ लागत पर 20 प्रतिशत छह लाख रुपए था। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जो लाभ था वो छह लाख था और ये किस पर छह लाख था, तो ये लागत पर। तो लागत क्या थी, विक्रय मूल्य क्या था, इसकी कैलकुलेशन हमको करनी है। तो हम ये मान लेते हैं कि कॉस्ट जो है वो हंड्रेड रुपीज है। अगर कॉस्ट हंड्रेड रुपीज है तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट यानी ट्वेंटी रुपीज। तो फिर इस कंडीशन में सेल कितनी हो जाएगी, तो सेल क्या होती है, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट यानी हंड्रेड प्लस ट्वेंटी यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे कि अगर ग्रॉस प्रॉफिट ट्वेंटी रुपीज है तो सेल है वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो अगर ग्रॉस प्रॉफिट सिक्स लाख होगा तो सेल कितनी होगी, तो ये हो जाएगा six lakh into one hundred twenty divided by twenty, तो यहाँ पर ये आ जाएगा थर्टी सिक्स लाख। मतलब अगर ग्रॉस प्रॉफिट सिक्स लाख है तो जो हमारी सेल है वो है थर्टी सिक्स लाख। तो हमने नेट सेल कैलकुलेट कर ली, कंप्यूटर तो हमने नेट सेल कैलकुलेट कर ली, कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट कर लिया। अब हम बहुत आसानी से कैपिटल टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे फॉर्मूला पुट करके। तो यहाँ पे फॉर्मूला है net sale upon capital employed यानी 36 लाख अपॉन 10 लाख यानी 3.6 टाइम।